भारतीय संविधान के मुख्य शिल्पकार डॉक्टर भीमराव रामजी अंबेडकर की पैंसठवीं आज पुण्यतिथि है। उनका महापरिनिर्वाण 6 दिसंबर 1956 को हुआ था। वे भारतीय बहुयज्ञ विधिवेत्ता, अर्थशास्त्री, राजनीतिज्ञ और समाज सुधारक थे। उन्होंने दलित बौद्ध आंदोलन को प्रेरित किया और अछूतों से सामाजिक भेदभाव के विरुद्ध अभियान चलाया था। श्रमिकों, किसानों, महिलाओं के अधिकारों का समर्थन भी किया था। वे स्वतंत्र भारत के प्रथम विधि एवं न्याय मंत्री, भारतीय संविधान के जनक और भारत गणराज्य के निर्माताओं में से एक थे। उन्होंने अपना पूरा जीवन जातिवाद को खत्म करने और गरीबों, दलितों, पिछड़े वर्गों के उत्थान के लिए अर्पित किया। इसलिए आज के दिन उनकी पुण्यतिथि को महापरिनिर्वाण दिवस के तौर पर मनाया जाता है।
डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर एक बौद्ध गुरु थे, इसलिए उनकी पुण्यतिथि के लिए बौद्ध अवधारणा में महापरिनिर्वाण शब्द का इस्तेमाल किया गया है। महापरिनिर्वाण दिवस के अवसर पर पूरे भारत के लाखों लोग एक दिसंबर से मुंबई में चैत्य भूमि उनकी समाधि पर आते हैं। यहाँ 25 लाख से अधिक भीम अनुयायी इकट्ठा होते हैं और चैत्य भूमि स्तूप और nagpur स्थित दीक्षा भूमि में रखे अंबेडकर के अस्थि कलश और प्रतिमा को श्रद्धांजलि देते हैं। इस दिन भारत और दुनिया भर से अंबेडकर वादी उनकी प्रतिमा के सामने श्रद्धांजलि देते हैं। इस अवसर पर शहर के दीक्षा भूमि पर समता सैनिक दल की ओर से रक्तदान शिविर का भी आयोजन किया गया था। डॉक्टर अंबेडकर ने दलितों की स्थिति में सुधार लाने और उनके हक के लिए बहुत संघर्ष किया। छुआछूत को खत्म करने में उनकी बड़ी भूमिका थी, इसलिए उनको बौद्ध गुरु माना जाता है। उनके अनुयायियों का मानना है कि उनके गुरु भगवान बुद्ध की तरह ही काफी प्रभावी और सदाचारी थे। उनका मानना है कि डॉक्टर अंबेडकर अपने कार्यों की वजह से निर्वाण प्राप्त कर चुके हैं। यही वजह है कि उनकी पुण्यतिथि को महापरिनिर्वाण दिवस या महापरिनिर्वाण दिन के तौर पर मनाया जाता है।
या भारत देशाचे भाग्यविधाते आणि जगात जे वंदनीय आहेत ते परमपूज्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर यांचा आज पासष्टवा महापरिनिर्वाण दिव दिवस आहे. अत्यंत दुःखाचा या समाजासाठीच नव्हे तर समाज म्हणजे फक्त बौद्ध समाज नव्हे तर भारतातल्या विविध जाती धर्माकरता त्यांनी जे काम केलं त्यांच्याकरता अत्यंत हा दुःखद प्रसंग आहे. आज जगात ज्यांचा दुःखद दिवस आणि ज्यांचा जन्मदिवस जितक्या धुमधडाक्यात साजरा होतो, जन्मदिवस धुमधडाक्यात साजरा होतो आणि तितक्याच दुःखात दुःखद अंतकरणानं आज हा महापरिनिर्वाण दिन या जगात लोक अनुयायी त्यांचे हे त्यांना आदरांजली अर्पण करतात. हे जगात कुठंच असं उदाहरण नाही आहे. परमपूज्य डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर स्मारक समिती दीक्षाभूमी म्हणून इथे येणाऱ्या लोकांच्या साऱ्या जनसुविधा महाराष्ट्र शासनाचे आणि केंद्र शासनाचे जे नियम आहेत त्यांना अनुसरून साऱ्या प्रकारची व्यवस्था केलेली आहे. आम्ही बाबासाहेबांच्या साऱ्या अनुयायांना यापूर्वी स्मारक समितीनं विनंती केली, आव्हानात्मक विनंती केली की आपण घरूनच बाबासाहेबांना आदरांजली अर्पित करा.
कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ अभिषेक पानसी, BCN news, nagpur.